Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस के लिए रीडिंग है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो शुरू करते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। सबसे पहले हमारे पास फाइव ऑफ पेंटिकल्स। सो आपके पर्सन सैड फील कर रहे हैं, हो सकता है उनका कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ है। <clears throat> सो, इस वक्त चाहे आप लोग साथ हैं या नहीं हैं, जो भी आपकी सिचुएशन है, साथ हैं भी तो भी आपके पर्सन के दिल में एक इनसिक्योरिटी चल रही है, एक सैडनेस चल रही है। द मैजिशियन, क्या सोच रहे हैं spirit? So I do feel कि मे बी वो इस सिचुएशन में से निकलना चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, मे बी आपसे मिलना चाह रहे हैं, मे बी आपको मिले हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, काफ़ी टाइम हो गया है। सो ये इंसान मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपसे मुलाकात, या आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं मुलाकात। सो फाइनली वो भी फील कर रहे हैं कि हाँ मुझे मुलाकात करनी है अपने पर्सन से, काफ़ी दिनों से मुलाकात नहीं हुई है। So they really feel empty inside. Wow, we have the Hierophant. Bottom of the deck पर हमारे पास है फोर ऑफ कप्स। सो हो सकता है कि इस वक्त आप अपने पार्टनर से नाराज़ हैं या आप उनको थोड़ा इग्नोर कर रहे हैं, कुछ ऐसा मुझे नज़र आ रहा है और आपके पर्सन को फील हो रहा है और वो उस इग्नोरेंस को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, या वो चाह रहे हैं कि सब कुछ नॉर्मल हो जाए आप लोगों के दरमियान, पहले जैसा हो जाए। आ, वो ये सोच रहे हैं कि मे बी आप उनसे बात नहीं करना चाह रहे हैं या आप उनके टेक्स्ट का जवाब नहीं दे रहे हैं सही तरह, या कॉल नहीं सुन रहे हैं, या आ, उनके जहन में तरह तरह की बातें चल रही हैं, डाउट्स चल रहे हैं आपको लेकर कि मे बी आप उनमें अब लेस इंटरेस्टेड हैं, पहले जितने इंटरेस्टेड नहीं हैं आप उनमें, और ये इंसान आपको लव ऑफ़र देना चाहते हैं। ये भी हो सकता है कि ये इंसान बहुत मूडी हैं, ये इंसान अपने मूड के हिसाब से आपके साथ बिहेव करते हैं, यानी जब वो अच्छा फील करते हैं तो वो आपके साथ अच्छा बिहेव करते हैं, जब वो अच्छा फील नहीं करते हैं तो वो आपको इग्नोर करते हैं। सो शायद यही लेसन आप उनको देना चाह रहे हैं इस वक्त कि वो अपने मूड के हिसाब से आपके साथ नहीं चल सकते हैं। जब उनका दिल करे वो आपको इग्नोर नहीं कर सकते हैं, जब उनका दिल करे वो आपकी लाइफ में आ नहीं सकते हैं। सो मे बी ये एक लेसन आप उनको शायद इस वक्त देना चाह रहे हैं विद दिस मैजिशियन ऑल्सो। ये आपकी एनर्जी हो सकती है कि थोड़ा सा आप उनको एक तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेसन देने की कोशिश कर रहे हैं कि इस तरह वो आपके साथ नहीं चल सकते अनफेयर होकर, right. So I really feel कि ये इंसान इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, और आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। और मुझे लग रहा है कि शायद uh, काफ़ी दिनों से या तो आपकी डिटेल्ड बात नहीं हुई है, या आपकी मुलाकात नहीं हुई है, या आप में नाराज़गी चल रही थी। बस कुछ ना कुछ है ऐसा कि जो आप लोगों में गैप आया हुआ है, इनविजिबल सा गैप। यानी ये समझ लें कि अगर आप लोग साथ हैं भी, आपकी कोई बहस नहीं हुई है, आपकी कोई लड़ाई नहीं हुई है, बट स्टिल एक कोल्ड सी वॉर चल रही है आप लोगों के दरमियान। आप एक्सप्लेन भी नहीं कर रहे हैं एक दूसरे को कुछ, बट पता है दिलों में कि कुछ ना कुछ चल रही है गड़बड़, राइट। बड़ी डिफरेंट एनर्जी है जिसमें हम ट्यून इन हैं। बट उसके अलावा आई डू फील क्या म्यूचुअल लव चल रहा है, एक दूसरे से प्यार है, एक दूसरे के लिए स्टिल अंडरस्टैंडिंग है, कमिटमेंट है एक दूसरे से, लॉयल्टी सिंसेरिटी अपनी जगह पर कायम है, आ, प्यार अपनी जगह पर है, अट्रैक्शन अपनी जगह पर है, लेकिन ज़ाहिर नहीं करना चाह रहे हैं एक दूसरे के ऊपर और बताना नहीं चाह रहे हैं दूसरे को कि क्या चल रहा है दिलो दिमाग में। सो आई फील कि आपके पर्सन को आपसे रिजेक्शन का डर है इस वक्त कि आप रिजेक्ट कर देंगे, आप उनसे बात नहीं करेंगे। और हो सकता है कि इन्होंने पहले आपको रिजेक्ट किया था, आपकी बात नहीं सुनी थी, या आपकी कॉल अटेंड नहीं की थी, कुछ इस तरह का किया था, और फिर आपने सोचा कि आप इनको अब लेसन देंगे, जैसा इन्होंने किया बिल्कुल वैसा ही करेंगे इनके साथ। सो आपने किया तो उनको फ़ील हो गया, मे बी उनको एग्जैक्टली ये फील नहीं हुआ कि उन्होंने पहले ऐसा किया था तो आप ऐसा कर रहे हैं, बट उनको फील हुआ है कि आप उनको इग्नोर कर रहे हैं किसी ना किसी तरह। सो ये इंसान बहुत सैड हैं, वो ये सोच रहे हैं कि वो आपकी इग्नोरेंस बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, आपसे इग्नोर होना उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.